हेलो दोस्तों, क्या हाल चाल, सब बढ़िया ना? मेरा नाम है रूपेश कुमार महतो और आप सभी का हमारे और अपने प्यारा से यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, पिछले कई सारे वीडियो में मैं आपको Diploma 2nd semester का मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बता रहा था, जिसमें मैं इस कुछ दिनों से मैं आपको EVS एनवायरमेंटल सस्टेनेबिलिटी का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बता रहा था। तो अभी तक हम लोग एनवायरमेंटल सस्टेनेबिलिटी यानी EVS का यूनिट 1, यूनिट 2, यूनिट 3, यूनिट 4 तक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कर लिए और इस वीडियो में मैं आपको unit 5 और यूनिट 6 का मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मतलब दूंगा और सारा का सारा का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के साथ साथ आपको आंसर भी बताऊंगा, ठीक है। तो देखिए टोटल में जो आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताऊंगा, unit 5 का टोटल रहेगा 6 क्वेश्चन और यूनिट 6 का टोटल रहेगा आपका, यूनिट 6 का टोटल रहेगा, मैं आपको दिखा देता हूँ यहाँ पर टोटल 5 क्वेश्चन और सबका आंसर भी दिया हुआ है। देखिए, और बहुत ज़्यादा आंसर बहुत बड़ा बड़ा तो नहीं लिखे हैं, केवल की वर्ड्स लिखे ताकि आप लोग एक बार एक बार इसको पढ़ करके एग्जाम में चल जाएँ तो अच्छा खासा मार्क्स ले आएंगे, ठीक है। तो इस वीडियो को आप कंप्लीट देख लीजिएगा और इससे पहले यूनिट 4 तक वो दो को वीडियो में है, यूनिट 1 2 एक वीडियो में, यूनिट 3 4 दूसरा वीडियो में, यानी दो को वीडियो इस वीडियो को देखने के बाद आप लोग जाकर के देख लीजिएगा। दोनों का वीडियो का लिंक मैं आपको इस वीडियो के बाद डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, इस वीडियो का ही डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, तो आप वीडियो में, इस वीडियो में एकदम शुरू से लेकर अंत तक जरूर बने रहिए।
तो चलिए शुरू करते हैं।
तो सबसे पहला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, मैं सबसे पहले आपको छह क्वेश्चन को पढ़कर समझा देता हूँ, फिर छह का आंसर मैं एक एक करके आपको समझा दूंगा, ठीक है, ज़्यादा समय नहीं लूंगा। सबसे पहला क्वेश्चन लिखा है describe the basics and advantages of solar energy. Solar energy का आपको बेसिक्स का बताना है, ठीक है, उसके बारे में क्या होता है कुछ जानते हैं तो, और उसका एडवांटेजेस यानी सोलर एनर्जी का क्या क्या एडवांटेजेस है, ठीक है, उसका फायदा क्या है। दूसरा क्वेश्चन रहेगा कि what are the components and applications of solar water heater. Solar water heater का कंपोनेंट्स क्या क्या है और उसका एप्लीकेशंस यानी सोलर वाटर हीटर का यूज कहाँ कहाँ किया जाता है, कोई दिक्कत नहीं है। दूसरा क्वेश्चन माने तीसरा क्वेश्चन है discuss the overview and thermal characteristics of biomass energy, ठीक है, बायोमास एनर्जी का आ, क्या करना है आपको ओवरव्यू बताना है, ठीक है, उसके बारे में और उसका कैरेक्टरिस्टिक्स, बायोमास एनर्जी का क्या क्या गुण है, सबका आंसर मैं आपको बताऊंगा, आपको घबराने की जरूरत नहीं है, ठीक है। Question number four, question number 4 है why do we need new energy sources. हम नए नए एनर्जी सोर्सेज का हमें क्यों जरूरत है, क्या है हमारे पास जो पुराना सोर्सेज जैसे जो सोर्सेज है कोयला, पेट्रोलियम और गैसेज है, वो सब के अलावा और हमको नया गैसेस माने एनर्जी सोर्सेज का क्या जरूरत पड़ गया, ठीक है। उसके बाद देख लेते हैं जो लास्ट क्वेश्चन और दो क्वेश्चन बचा हुआ है, describe the environmental benefits of hydrogen energy. Hydrogen energy का क्या क्या बेनिफिट्स है, फायदे हैं, और explain the advantages of ocean energy sources resources, ocean energy resources का क्या क्या फायदे हैं, ठीक है। उसके बाद लास्ट क्वेश्चन रहेगा discuss the tidal energy conversion and its benefit. Tidal energy conversion क्या होता है, मतलब टाइडल एनर्जी से आप क्या समझते हैं और टाइडल एनर्जी का क्या क्या फायदा है, ठीक है, सबके बारे में आपको बताना है। तो चलिए सारा क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा। अब एक एक करके सबका हम लोग आंसर को आपको समझाते हैं। तो आंसर एकदम की वर्ड्स रहेगा, एकदम छोटा छोटा पॉइंट सब, ठीक है।
इसी से आप लोग बना चढ़ा करके बहुत कुछ एग्जाम में लिख करके आ जाइएगा। चलिए देखते हैं, सबसे पहला क्वेश्चन था कि सोलर एनर्जी का बेसिक्स बताना और उसका एडवांटेजेस बताना है। तो सोलर एनर्जी आप, आप लोग तो जानते ही होंगे, जो सनलाइट से होता है, जो सनलाइट से हमको मिलता है, ठीक है। तो ये क्या है, ये सनलाइट जो हमको मिलता है, जो सनलाइट जो सूरज के द्वारा मिलता है, उसको क्या कर, किया जाता है, उसमें जो रेडिएशन से उसको कलेक्ट किया जाता है, जो सोलर रेडिएशन से उसको कलेक्ट किया जाता है। किसमें कलेक्ट किया जाता है, एक, एक स्टोरेज टैंक में कलेक्ट किया जाता है, ठीक है, मतलब एक मैकेनिज्म होता है, और एनर्जी उसमें कन्वर्ज किया जाता है, यानी सोलर एनर्जी जो सोलर रेडिएशन जो है उसको कन्वर्ट किया जाता है लाइट एनर्जी में या फिर इलेक्ट्रिकल एनर्जी में, यानी कई तरीके के एनर्जी में उसको कन्वर्ट किया जाता है। तो ये हो गया बेसिक सा चीज़। सोलर एनर्जी को, आ, एक सोलर एनर्जी में क्या है, सोलर रेडिएशन से सोलर रेडिएशन को क्या किया जाता है, सोलर कलेक्टर के द्वारा उसको कलेक्ट किया जाता है और फिर उसको अलग-अलग एनर्जी में उसको कन्वर्ट किया जाता है अपना हिसाब से, जो एनर्जी हमको चाहिए, ठीक है। सोलर एनर्जी एक तरह क्या, एक बार इसको इलेक्ट्रिसिटी बना दिए तो हम जो चाहे वो यूज कर सकते हैं, ठीक है। देखिए उसके बाद इस, ये आपको समझ में आ गया सोलर एनर्जी, ये सब आप लोग जानते हैं, उसका फ़ायदा बता देते हैं। ये फ़ायदा केवल आप लोग याद करके रख लीजिए, ऐसे तो याद रह जाएगा कि देखिए ये जो सोलर एनर्जी जो है ना, ये कभी खत्म हो भी नहीं करेगा। सूरज कभी खत्म होगा नहीं खत्म होगा, तो उससे आने वाले प्रकाश भी तो कभी खत्म नहीं होगा। यानी ये क्या है, एक रिन्यूएबल एनर्जी सोर्स है, ठीक है, ये कभी समाप्त नहीं होने वाला है। उसके बाद जीरो एमिशन, मतलब ये ग्रीन हाउस गैस जैसे N O two, S O two, C O two, C O, carbon monoxide, ये सब जो गह-, जहरीली गैसेज जो है ना, जो ग्रीन हाउस को, जो हमारे ग्लोबल वार्मिंग का कारण है, वो सब इमिट नहीं करता है, ग्रीन हाउस नहीं इमिट करता है गैस। कौन? सोलर एनर्जी। सोलर एनर्जी यानी सूर्य से आनी हुई, आती हुई किरणें, ये हमारे एनवायरनमेंटल को क्षति नहीं पहुंचाती है, है ना। ग्रीन हाउस गैस के, आ, मतलब ग्रीन हाउस गैस इमिट नहीं करती है। और ये क्या है, ये जो एनर्जी है ना, ये किसी पर डिपेंड नहीं है, ये इंडिपेंडेंट है। सूर्य से आती हुई किरणें को कोई रोक नहीं सकता है, ठीक है, ये इंडिपेंडेंट है। तो ये इसका क्या है, सोलर एनर्जी का एडवांटेजेस हो गया, फायदा हो गया, ठीक है। ये क्वेश्चन आपको समझ में आ गया, ओवरव्यू आपको पता चलेगा सोलर एनर्जी क्या होता है, उसका फायदा क्या हो गया, एक क्वेश्चन आंसर हो गया। इसको आप और बढ़ा चढ़ा करके आप अपना एग्जाम में उसको और विस्तार से लिख पाएंगे, ठीक है। लेकिन अगर जो एवरेज स्टूडेंट्स है जिनको बहुत ज़्यादा दिक्कत होता है, वो केवल ये दो चार पॉइंट्स को याद करके चल जाइए और डिट्टो ये सब लिख भी देंगे तो आपको एक, एकदम फुल में नहीं तो आपको, अ, हंड्रेड परसेंट में से आपको पचहत्तर परसेंट मार्क्स मिल जाएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। क्वेश्चन नंबर टू था कि सोलर वाटर हीटर का कंपोनेंट्स को बताना है और उसका यूजेस को बताना है, उसका यूज कहाँ किया जाता है। तो देखिए सोलर वाटर हीटर जो ना एक, एक ये होता है, क्या होता है, एक मशीन की तरह होता है, ठीक है। तो ये क्या होता है, आ, ये इसका कंपोनेंट्स में कलेक्टर होता है, ठीक है। सोलर वाटर हीटर क्या होता है, सोलर एनर्जी को स्टोर किया जाता है और कलेक्टर के द्वारा उसको रेडिएशंस को कलेक्ट किया जाता है और रेडिएशंस को कलेक्ट करने के बाद उसको स्टोरेज टैंक में उसको स्टोर किया जाता है और स्टोर करने के बाद उसको कन्वर्ट किया जाता है, जो सोलर रेडिएशन से उसको हीट में कन्वर्ट किया जाता है, हीट में, ठीक है। और हीट को फिर वाटर को दिया जाता है, क्योंकि ये सोलर वाटर हीटर यानी पानी को गर्म करने वाला, ठीक है, पानी को हीट करने वाला। तो आप लोग हीटर तो देखे होंगे, लेकिन यहाँ पर क्या है, सोलर वाटर हीटर यानी ये एक हीटर है, लेकिन इसमें पानी गर्म किया जाता है। और इसमें और भी होता है, आ, एक्स, आ, एक्सचेंजर ये होता है, फिर आ, हीट एक्सचेंजर होता है, हीट को फिर कन्वर्ट किया जाता है, फिर हीट को फिर पहुंचाया जाता है वाटर के पास। मतलब इसका आप लोग गूगल में अगर सर्च कीजिएगा तो इसका एक मैकेनिज्म मिलेगा, और उसमें मेन जो मेन कंपोनेंट्स है वो कलेक्टर है और स्टोरेज टैंक है। और भी छोटे छोटे जैसे वाल्व हो गया, जो आ, जैसे गर्म हो गया पानी, अब उसको सर्कुलेट पूरा, जिस तरह से आप लोग वॉशिंग मशीन देखे पानी किस तरह घूमते रहा, उस तरह से सोलर वाटर में भी पानी को गर्म किया जाता है, पानी को ऊपर नीचे ऊपर नीचे पूरा मैकेनिज्म में किया जाता है, ठीक है। इसके बारे में और आप डिटेल में गूगल में पढ़ सकते हैं, ठीक है। उसके बाद मैं आपको ये आपको कंपोनेंट दो ही को काफ़ी है, ठीक है, कलेक्टर है और उसका स्टोरेज टैंक है। उसका एप्लीकेशन में क्या हो सकता है, डोमेस्टिक एप्लीकेशन और कमर्शियल, आप घरों में इसका यूज कर सकते हैं पानी गर्म करने के लिए, कमर्शियल व्यावसायिक जगहों पर भी इसका यूज़ होता है, बड़े जगह पर भी यूज होता है, ठीक है, लेकिन इंडस्ट्रीज वगैरह में इसका यूज़ कम होता है, ठीक है, सोलर वाटर हीटर का। चलिए ये हो गया, ज़्यादा कुछ था नहीं, ठीक है। उसके बाद सो, केवल सोलर वाटर हीटर का अगर आपको देखना है कैसा होता है तो आप गूगल में देख सकते हैं। चलिए आगे मैं आपको बताता हूँ बायोमास एनर्जी, इसका ओवरव्यू बताना है और थर्मल कैरेक्टरिस्टिक्स, बायोमास एनर्जी का थर्मल कैरेक्टरिस्टिक क्या होता है। तो बायोमास एनर्जी को पहले समझ लेते हैं कि आखिर ये होता क्या है। तो बायोमास एनर्जी यानी ये क्या है, एक तरीके का ईंधन है, ठीक है। तो ये कैसा ईंधन है, किससे बनता है, ये लकड़ियों से बनता है। देखिए ऑर्गेनिक मैटर जैसे वुड, एग्रीकल्चरल वेस्ट है ना, लकड़ी को जलाने से जो हमको ताप मिलता है वही हो गया बायोमास एनर्जी, ठीक है। एग्रीकल्चरल वेस्ट, घास फूस ये सबको जलाने पर, है ना, गोबर वगैरह को जलाने पर जो एनर्जी मिलता है, जो कंबसन जलाने पर, एनारोबिक डाइजेशन, ठीक है, तो इससे क्या होता है, एनर्जी कन्वर्ज होता है, ठीक है। उसमें जो आ, उसमें जो एनर्जी है उसको हम लोग हीट में कन्वर्ट कर देते हैं। तो बायोमास एनर्जी इसमें क्या होता है, ऑर्गेनिक मैटर जैसे वुड, एग्रीकल्चरल वेस्ट को जलाने पर, कंबसन करने पर एनर्जी प्राप्त किया जाता है, एनर्जी कन्वर्जन, ठीक है। इसका कैरेक्टरिस्टिक्स में आपको और अच्छा से समझ में आएगा। देखिए इसका क्लोरोफिक मान लेते हैं लकड़ी है, तो लकड़ी का एक ज्वलनशील ताप होगा, उष्मीय मान होगा, होगा ना, एक निश्चित ताप पर ही अगर हम कम मतलब कम हम आग, अगर हम फायर यानी आग कम देंगे तो लकड़ी जलेगा नहीं, थोड़ा सा ज़्यादा आग यानी उस, उसका एक माने वैल्यू होता है कि इतना वैल्यू का आप यदि उसको आग देंगे तो वो आग पकड़ लेगा लकड़ी, है ना। तो उस फिर उसमें ये हो गया इसका कैलोरीफिक वैल्यू, उष्मीय मान। फिर मॉइस्चर कंटेंट, अब जैसा कि मैंने आपको बताया कि वुड होता है, एग्रीकल्चरल वेस्ट होता है, है ना, ऑर्गेनिक मैटर, तो ये सब में क्या होता है, पानी की मात्रा होता है, एश कंटेंट, और ये सब आप लोग देखे होंगे लकड़ी को जलाने पर राख रह जाता है, तो ये सब क्या है, एश कंटेंट यानी अपशिष्ट पदार्थ छोड़ता है जलने पर।
ठीक है। तो ये हो गया, देखिए मैंने आपको कैरेक्टरिस्टिक्स भी, तीन वो कैरेक्टरिस्टिक्स काफ़ी है, मतलब ये बहुत आसान तरीके से आप लोग समझिए कि लकड़ी का ही गुण बताने पर, लकड़ी को जलाने पर जो एनर्जी मिलता है उसी को बोलते हैं बायोमास एनर्जी। गोबर को जलाने पर, गोईठा वगैरह को उपले, है ना, समझ में आ रहा है ना, हाँ वही सब, ज़्यादा कुछ खास नहीं है। उसके बाद देखिए अगर चौथा क्वेश्चन था कि हमें नए नए एनर्जी सोर्स का क्यों जरूरी है, हैं? हमारे पास जो पहले से है, कोयला है, पेट्रोलियम है, आ, और भी गैसेज है, है ना, वो सब के अलावा और हमें क्यों दूसरा चीज़ का जरूरत पड़ा है, जैसे हम सोलर एनर्जी लेने का क्या जरूरत पड़ गया, फिर सीएनजी गैसेज है, और भी बहुत सारा नया नया चीज़ है, न्यूक्लियर एनर्जी, ये सारा चीज़ का जरूरत क्यों पड़ गया, ठीक है। तो देखिए इसका जरूरत इस कारण से पड़ा, अगर कोयला का हम लोग सतत यूज़ करते चलेंगे तो एक समय में क्या होगा, वो डिप्लेशन यानी वो ख़त्म हो जाएगा, तो उसको, और फिर ये क्या करते हैं, जलकर क्लाइमेट चेंज कर देते हैं, एयर पोल्यूशन का कारण बनते हैं। कोयला को जलाएंगे तो एयर पोल्यूशन नहीं होगा, एकदम होगा। अभी देख लीजिए बहुत सारा अभी बाइक सब जो आ रहा है, जो व्हीकल सब आ रहे हैं, वो इलेक्ट्रिक व्हीकल आ रहा है, काहे डीजल पेट्रोल से तो ठीक है तो चल रहा था, लेकिन नहीं, ये सब क्या है, air pollution, environmental change, climate change हो रहा था इससे, जिस कारण से हमें नए नए एनर्जी सोर्स का जरूरत पड़ा है ना, अपने पर्यावरण को बचाने के लिए, इसलिए हम लोग इलेक्ट्रिक व्हीकल्स लाए। और फिर देखे होंगे आप लोग जो टोटो वगैरह सब रहता है, वो कई सारे ऐसे व्हीकल्स होते हैं जो आपका गैसेज से चलती है, है ना, तो गैसेज उसमें फ्यूल की तरह काम करती है। एनर्जी सिक्योरिटी, हमारे पास जो पहले से जो एनर्जी जैसे कोयला पेट्रोल, इसको हम थोड़ा और लंबे समय तक बचा करके रख सके तो एनर्जी सिक्योरिटी के लिए, या फिर हम लोग जो नया नया एनर्जी सोर्स जो खोज रहे हैं उसको भी सिक्योर करने के लिए। फिर क्या एनवायरनमेंट सस्टेनेबल डेवलपमेंट, यानी सतत पोषणीय विकास, यानी हम अपना आपूर्ति भी कर लेंगे जितना हमको एनर्जी चाहिए, और हम भविष्य के लिए भी अपने आगे आने वाली पीढ़ियों के लिए भी बचा करके रखेंगे, तो इसको कहते हैं सतत पोषणीय विकास, सस्टेनेबल डेवलपमेंट, ठीक है। तो इसलिए हमको नए नए एनर्जी सोर्स और खोजने की आवश्यकता है, ठीक है। चलिए इतना आपको समझ में आ गया। अगला क्वेश्चन देखते हैं। उसके बाद है question number five, environmental benefits of hydrogen energy. हमको हाइड्रोजन एनर्जी से क्या फायदा है, हैं? हाइड्रोजन एनर्जी से देखिए, हाइड्रोजन एनर्जी से आ, क्या फ़ायदा है और ओशियन एनर्जी से क्या फ़ायदा है, ठीक है। तो हाइड्रोजन एनर्जी का पहले बात कर लेते हैं। तो ये सब जो हाइड्रोजन एनर्जी, सोलर एनर्जी और भी सारा एनर्जी है, तो यानी जो मतलब नवीकरणीय है, ठीक है, मतलब जिसको हम रिन्यूएबल एनर्जी सोर्स, ये सब कभी ख़त्म नहीं होगा, ठीक है। ये सब कभी विंड एनर्जी, ये सब कभी ख़त्म होगा नहीं। जो समुद्र से हम एनर्जी प्राप्त कर रहे हैं, ओशियन एनर्जी, क्या वो ख़त्म होगा? नहीं ख़त्म होगा। तो ये सबसे हम एनर्जी प्राप्त करेंगे ना, तो ये सब कभी ख़त्म ही नहीं होगा, यानी इस तरीके से हम अपना एनर्जी को सिक्योर कर पाएंगे। तो हाइड्रोजन एनर्जी का फ़ायदा क्या है कि ये ग्रीन हाउस गैस नहीं इमिट करता, अच्छा बात है, हमारे पर्यावरण को प्रभाव नहीं डालेगा। उसके बाद ये रिन्यूएबल एनर्जी सोर्स है, यानी ये कभी ख़त्म नहीं होगा, इसको फिर से हम बना सकते हैं। उसके बाद क्या है, एनर्जी एफिशिएंसी, मतलब अब ऐसा भी बात नहीं है कि हाँ हम एनर्जी ढूंढ तो लिए एनर्जी सोर्स, लेकिन वो पर्याप्त मात्रा में नहीं है, कम मात्रा में है, तो, तो खत्म हो जाएगा ना। तो इसका कहने का मतलब ही है कि रिन्यूएबल एनर्जी सोर्स ये कभी खत्म नहीं होगा। इसका मतलब ये एनर्जी एफिशिएंसी यानी ये प्रचुर मात्रा में भी प्रयोग माने है, उपलब्ध है। उसके बाद रिड्यूस एयर पोल्यूशन, अब जैसा कि बात मैंने आपको बताया कि अभी आप लोग देखे होंगे कि पहले के समय में आप लोग देखे होंगे कि पहले के समय में जो रॉकेट है या फिर जो हवाई जहाज़ वो सब जब मतलब उड़ते थे तो बहुत ज़्यादा धुआं छोड़ते हुए उड़ते थे, है ना। तो जिससे क्या होता उस धुएँ से भी एयर पोल्यूशन होता था। आप देखें, आप आप लोग देखते होंगे कि जो एरोप्लेन से है उसमें कम से कम धुआं यूज किया जा रहा है, ठीक है। उसमें हम लोग तरह तरह के रिन्यूएबल एनर्जी का यूज़ कर रहे फ्यूल के तौर पर, है ना। तो बहुत सारा जगहों में हाइड्रोजन एनर्जी का यूज़ किया जाता है, हीलियम एनर्जी का यूज़ किया जाता है, है ना। ये सबको ही एनर्जी बना करके इसको हम ईंधन के रूप में यूज़ करते हैं, फ्यूल के रूप में, जिस कारण से एयर पोल्यूशन भी कम होता है। अभी इलेक्ट्रिक व्हीकल्स सब जो आ गए हैं, ठीक है, बिजली से चलने वाली गाड़ियाँ, ये सब आने से क्या हुआ, पर्यावरण पर आप थोड़ा देख रहे हैं कि रोड में उतना धुआँ वगैरह नहीं दिखता, नहीं तो पहले के समय में कितना रोड में चलना मुश्किल हो जाता था इतना गाड़ियों के धुएँ के कारण। तो ये सब आपको समझ में आ रहा है इसका मतलब। उसके बाद देखिए advantages of ocean energy, same to same ocean. Ocean क्या है, समुद्र के जो लहरों से जो एनर्जी हमको मिलता है, तो ये प्रचुर मात्रा में अबंडेंट रिसोर्स, ये प्रचुर मात्रा में उपलब्ध है, इस ये कभी ख़त्म नहीं होगा। केवल टेक्नोलॉजी ऐसा विकसित करना है जो हमको अधिक से अधिक मात्रा में एनर्जी बनाने माने बना सके। उसके बाद लो विजुअल इम्पैक्ट, ठीक है, इसका कोई मतलब इसका जो विजुअल इम्पैक्ट है, है ना, ये बहुत कम है, मतलब ये ज़्यादा प्रभाव नहीं डालता है, ठीक है। उसके बाद देखिए ग्रीन हाउस गैस इमिशन, ये ग्रीन हाउस गैस को भी बहुत कम इमिट करता है, ठीक है। ओशियन एनर्जी मतलब पर्यावरण को कम से कम क्षति पहुंचाता है। कोयला पेट्रोलियम वो अलग से तो अच्छा ही है। उसके बाद डाइवर्स एनर्जी मिक्स, मतलब ओशियन एनर्जी का यूज़ करके हम और भी अलग अलग तरह की एनर्जी का मतलब निर्माण कर सकते हैं, डेवलप कर सकते हैं, ठीक है। डाइवर्स यानी विविध एनर्जी मिक्स, ये जो ओशियन एनर्जी है वो अलग अलग एनर्जी का भी मिश्रण है, है ना। अगर उसको सही तरीके से हम मतलब ऐसा टेक्नोलॉजी आ जाए कि ओशियन एनर्जी को बहुत ज़्यादा एनालिसिस करके अलग अलग एनर्जी बना सके, तो होता है, बना बनाते हैं, इसीलिए इसको यहाँ पर लिखा गया है कि ocean energy sources are diverse energy mix, ठीक है। तो ये इतना नहीं समझ में आया अभी ओशियन एनर्जी के बारे में, और यहाँ पर विस्तार से दिया गया। टाइडल एनर्जी, देखिए टाइडल एनर्जी क्या है, is a form of energy. Tidal energy energy का ही फॉर्म है, मतलब अभी तक जितना पढ़ रहे हैं हाइड्रोजन एनर्जी सारा एनर्जी का फॉर्म है। मिलता कहाँ से ये टाइडल एनर्जी? टाइडल का मतलब होता है ज्वार, ज्वार जो लहरें देखते होंगे समुद्र में, हम लोग तो कैसे देखें, हम लोग तो टीवी में देखते हैं, जिसका घर बीच वगैरह के सामने है, है ना, किसी का घर बीच वगैरह के सामने है, कमेंट कीजिए तो थोड़ा देखते हैं किसका घर बीच वगैरह के सामने है, जैसे गोवा हो गया या फिर और जगह हो गया, किसका घर सामने थोड़ा देखते हैं, कमेंट कीजिएगा, ठीक है। देखिए tidal energy, tidal energy is a form of energy obtain from the ocean water. समझ में आ रहा है, समुद्र के वाटर से जो एनर्जी प्राप्त किया जाता है उसको टाइडल एनर्जी कहते हैं। कैसे? Due to the rise and fall of tides, ज्वार के ऊपर नीचे होने से, यानी लहरों के ऊपर नीचे होने, आप लोग देखे होंगे समुद्र में हर समय लहरें चलती रहती, भले छोटा छोटा लहर लेकिन चलते रहता है। तो अगर ऐसा टेक्नोलॉजी बना दे जिससे वो छोटा छोटा लहर को भी मतलब उसका यूज़ करके हम एनर्जी बना देंगे तब तो बहुत अच्छा बात हो जाएगा, ठीक है। तो उसी को बोलते हैं टाइडल एनर्जी, जो उस rise and fall of tides का यूज़ करके वाटर वाटर में rise and fall of tides, यानी वाटर का लहरों, मतलब जल का ही लहरों के ऊपर नीचे होने से जो एनर्जी ऑब्टेन किया है तो उसी को टाइडल एनर्जी कहते हैं। तो this energy is used to produce electricity, इस एनर्जी को हम इलेक्ट्रिसिटी बनाने में यूज कर सकते हैं। टू टेक प्लेस, क्योंकि ये जो, क्योंकि ये जो टाइड्स है, ये जो ज्वार जो है ना, ये जो लहरें वे हर दिन हर मिनट समुद्र में चलते रहते हैं, हर दिन हर मिनट, तो इसका हम यूज इलेक्ट्रिसिटी बनाने में कर सकते हैं। चलिए ये आपको लगभग लगभग समझ में आ गया, उससे आपको ओशियन एनर्जी भी समझ में आ गया होगा। अब इसका फायदा क्या है टाइडल एनर्जी का, क्वेश्चन नंबर ये था, मतलब ये लास्ट आ गया, देखिए मतलब बोले ना बहुत आसान आसान क्वेश्चन, अभी छः वो क्वेश्चन इतना जल्दी लास्ट आ गया। उसके बाद अगला यूनिट का देखेंगे, यूनिट सिक्स का। तो बेनिफिट्स ऑफ क्या है ocean energy, tide, sorry tidal energy, वही ओशियन एनर्जी है। टाइडल एनर्जी का लाभ क्या है, तो देखिए लाभ ये है कि प्रिडिक्टेबल एनर्जी सोर्स, यानी हम प्रिडिक्ट कर सकते हैं कि हम इतना एनर्जी बना सकते हैं, है ना। हम देखेंगे अगर जिसका अगर बीच वगैरह के सामने है वो आप, या फिर साइंटिस्ट लोग क्या करते हैं, देखते हैं कि इतना एरिया समुद्र का इतना एरिया फिक्स कर देता है, और उन लोग हर साल चेक करते, रिपोर्ट बनाते कि इतना एरिया के अंदर में कितना लहर बन रहा है, तो उस लहर का यूज़ करके वो एनर्जी बनाता है। यानी हम जितना एनर्जी बना रहे हैं उसको हम पहले से पूर्वानुमित है ना, पूर्व अनुमानित है, ठीक है, प्रिडिक्टेबल है, हम उसको प्रिडिक्ट कर सकते हैं। दूसरा एनर्जी सोर्स को प्रिडिक्ट नहीं कर सकते, लेकिन ये इसका फायदा है, बेनिफिट है कि ये प्रिडिक्टेबल एनर्जी सोर्स है। और ये हाई एनर्जी डेंसिटी, अब ये जो है ना अन्य एनर्जी सोर्सेज की तुलना में ये एनर्जी ज़्यादा देता है, और ये एनवायरमेंटल इम्पैक्ट, यानी इसका ज़्यादा एनवायरमेंटल एनवायरनमेंट पर इम्पैक्ट नहीं पड़ता, ठीक है। और इससे क्या होगा, नए नए जॉब क्रिएशन भी होता है, ठीक है। ये एक अच्छा टेक्नोलॉजी है, तो इस टेक्नोलॉजी का अगर हम लोग यूज़ करना सीख जाएंगे या फिर इसके बारे में हम लोग भी स्टडी करेंगे तो हम लोग को भी वहाँ पर जॉब मिलने का चांस है, ठीक है। तो ये जॉब क्रिएशन के लिए बहुत अच्छा चीज़ है। तो ये देखिए दोस्तों, लगभग लगभग आपको समझ में आ गया टाइडल एनर्जी क्या था। एक फिर भी आप लोग एक बार इसको रीडिंग कर लीजिएगा, उसके बाद आप ज़िंदगी में कभी नहीं भूलेंगे, कम से कम एग्जाम भर तो नहीं भूलेंगे, उसके बाद भूल जाएंगे तो काफ़ी चलेगा, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, समझ में आ रहा है ना? हाँ, कमेंट कीजिएगा, और अगर नहीं समझ में आ रहा है तो वीडियो को लाइक फिर भी करना है, <laughs> ठीक है। चलिए यूनिट सिक्स, ज़्यादा नहीं पाँच वो क्वेश्चन, इसको भी जल्दी खत्म कर देंगे क्योंकि आपका कल से एग्जाम शुरू है। अच्छा, किसका किसका एग्जाम का तैयारी कितना हो गया वो थोड़ा कमेंट करके थोड़ा शेयर कीजिएगा अपना मन की, ठीक है, आशंकाएं या फिर मन के भावनाएं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि what are the sources and characteristics of waste, solid waste. ये सॉलिड वेस्ट क्या है, इसका सोर्स बताना, यानी सॉलिड वेस्ट कहाँ से ये निकलता है, ठीक है, कहाँ से इसका सोर्स है, कैरेक्टरिस्टिक्स सॉलिड वेस्ट का गुण क्या है, और explain the solid waste management rule 2016, most important question, ठीक है। 2016 जो सरकार के द्वारा एक नियम लाया गया था सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट करने का, तो इसका क्या क्या प्रिवेंटिव मेजर्स या फिर कंट्रोल मेजर्स या फिर इसमें क्या क्या कदमें उठाए गए, ठीक है, की प्रोविजंस इसका क्या है। दूसरा क्वेश्चन है कि e waste generation and management, वही सेम टू सेम, केवल यहाँ सॉलिड वेस्ट की जगह में ई वेस्ट लगा दीजिए, ठीक है। चलिए उसके बाद है discuss plastic waste management and recycled plastic rules, same to same वही क्वेश्चन, केवल ई वेस्ट के जगह में प्लास्टिक वेस्ट लगा दीजिए, same to same question. Question number four, what is the importance of environment protection act 1986, 1986 का एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन, एनवायरनमेंट को बचाने का एक्ट लाया गया था, जिसका इंपॉर्टेंस आपको बताना है, क्यों लाया गया था, उसका क्या, उसमें क्या बताया गया। अगला क्वेश्चन है explain occupational health and safety measures. Occupational यानी जो अपने कामकाज वर्क प्लेस में काम कर रहा है तो उसको क्या हेल्थ, उसको स्वास्थ्य से संबंधित और अपने आ, सुरक्षा से संबंधित उसको क्या मेजर्स उसमें होना चाहिए, ठीक है। नहीं समझ में आ रहा, आगे आपको समझ में आ जाएगा। चलिए सबसे पहला है आपका सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट, उसका सोर्स बताना है, कैरेक्टरिस्टिक्स बताना है और, और सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट रूल 2016 का क्या क्या की प्रोविजन से मुख्य बातें वो बताना है। तो सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट सबसे पहले देखते हैं। सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट एक हेडिंग डाल दिया, आपको एग्जाम में आएगा क्वेश्चन ये, तो इस तरीके से लिखना, पहले ऊपर में हेडिंग डाल दीजिए सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट। तो सोर्सेज पूछा है, सोर्सेज लीजिए, कॉलम दे दीजिए। अब पॉइंट नंबर वन समझिए सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट क्या होता है, यानी सिंपल से सॉलिड वेस्ट, तो वेस्ट समझ में आ रहा है, कचरा, वेस्ट यानी जो हमारे उपयोग के लायक नहीं है, कचरा। सॉलिड यानी वो कचरा सॉलिड अवस्था में, ठोस अवस्था में। अब समझ में आ गया इसका मतलब क्या होने वाला है, कुरकुरे खा के फेंक देते हैं वो वाला, ठीक है। उसके बाद पानी बोतल पी के ट्रेन के किराने, ट्रेन स्टेशन पर फेंक देते हैं वो वाला। उसके बाद केला खा करके या फिर सेब खा करके या फिर स्ट्रिंग पी करके बोतल फेंक देते हैं वो वाला। कौन कौन ऐसा काम करते हैं सबको पता, मैंने सबके बारे में यहाँ पर मैं बोलूँगा, ठीक है, कमेंट करूँगा, आप लोग भी अपना अपना कमेंट कीजिए किसको किसको ये सब कि, किसने किसने ये सब किया।
भाईजान कुछ ज्यादा नहीं हो गया ये?
तो देखिए सॉलिड वेस्ट, तो इसका रिसोर्सेज तो आपको समझ में आ गया कहाँ से होता है, आप लोग ही ये सब करते हैं, ठीक है। जो जो ऐसा करते हैं यहाँ पर लिखा गया है हाउस होल्ड वेस्ट, जो घर से निकलती हुई जो सॉलिड वेस्ट है वहाँ से भी सॉलिड वेस्ट निकलता है, घर से निकलते हुए कचरा। जैसे सुबह मम्मी लोग क्या करते हैं, पूरा घर को धोने लगती है तो पूरा घर से कचरा वचरा, अच्छा बात है, और वो सब निकाल के फिर फेंकती कहाँ है, सड़क के किनारे तो कहीं दूर में, लेकिन उसका मैनेज नहीं करते बल्कि उसको फेंक देती है जहाँ तक। तो ये हाउस होल्ड वेस्ट वो हो गया, उससे भी मेरा सॉलिड वेस्ट होता है। सॉलिड वेस्ट यानी ठोस जो कचरा है वो। इंडस्ट्रियल वेस्ट, इंडस्ट्रीज़ के द्वारा भी जो कचरा वगैरह है वो कर माने वही हो गया आपका सॉलिड वेस्ट, वहाँ से भी सॉलिड वेस्ट हो रहा है। कमर्शियल वेस्ट, कमर्शियल वेस्ट, ठीक है, बस व्यावसायिक जगहों से भी जो वेस्ट होता है, जैसे व्यावसायिक जगहों में क्या होगा, ऑफिस वगैरह है, वहाँ से क्या होगा, कागज पत्र का ज़्यादातर कचरा होगा। कंस्ट्रक्शन वेस्ट, जहाँ घर वगैरह पुल वगैरह बन रहा है वहाँ पर क्या होगा, सीमेंट घंटी बालू यही सब का वेस्ट होगा। तो ये सारा चीज़ हो गया सॉलिड वेस्ट का सोर्स, यहाँ से सॉलिड वेस्ट हो रहा है, यहाँ से ये सब कचरा निकल रहा है। अब हम लोग बात करते हैं कि वो कचरा का गुण क्या है। कचरा का भी गुण देखिए, देखिए इंसानों का गुण तो समझते थे, जानवरों का गुण तो समझते थे, कचरा का गुण भी पढ़ना पड़ रहा है,
ये सब क्या देखना पड़ रहा है? अच्छा है मैं अंधा हूँ।
क्या जमाना आ गया। कैरेक्टरिस्टिक्स, तो एक दिमाग में कल्पना कीजिए, कोई एक कचरा का नाम ले लीजिए, कोई एक कचरा का दिमाग में फोटो बना लीजिए। चलिए कुरकुरे का पैकेट, ठीक है, कुरकुरे का पैकेट मान लीजिए दिमाग में आ गया, अधिकतर लड़की लोग कुरकुरे खाती है, है ना, तो सबका यहाँ पर उसका गुण बताया गया है। तो मान लेते हैं कुरकुरे का पैकेट है, उसका गुण बताया गया। तो कुरकुरे का पैकेट क्या क्या होगा, एक क्वांटिटी होगा, ठीक है, कि कितना बड़ा है, कितना है, है ना, कंपोजिशन वो किन किन मटेरियल से मिलकर बना है, डेंसिटी उसका कुछ ना कुछ मास होगा, है, कुछ कुछ वो जगह ऑक्यूपाई करेगा। चलिए कुरकुरे हक का पैकेट हटा, हटा दीजिए, लड़कियां लोग शर्मा रही है, हम यहाँ पर ले आते हैं लकड़ी ले आते हैं या फिर केले का छिलका ले आते हैं। तो केले का छिलके में क्या है, मॉइस्चर कंटेंट है, है ना, मॉइस्चर कंटेंट माने जल की मात्रा है, वो आर्द्रता। तो ये सब क्या है, उस वेस्ट का गुण है, सॉलिड वेस्ट का। घर वगैरह कहीं बन रहा है तो सीमेंट कहीं पर गिर गया, ऐसे तो गिरता ही है चट। अच्छा कोई मान लेते हैं किसी का घर कोई बीसीसीएल का जॉब कर रहा है, ठीक है, किसी का पिता बीसीसीएल का जॉब करता है, उसका बेटा ने सोचा कि पूरा घर को तोड़ के फिर से बनाएंगे, तो लग गया छेनी हथौड़ी लेकर पूरा घर तोड़ने का, तो कोई जैसे भी बुला लिया, और जब घर तोड़ा तो ठीक है, लेकिन वो कचरा को आप वो जो आ, वो जो मटेरियल है उसको फेंकेगा कहाँ, वो भी है तो आपका सॉलिड वेस्ट वो भी तो, तो उसमें भी क्या है, मॉइस्चर कंटेंट है, वो भी बहुत भारी है, वो उसमें भी डेंसिटी है, मास है, वो भी अलग अलग सीमेंट, गट्टी, बालू, तो पचोड़ा, तो पेंट, ये सबसे मिलकर बना था कंपोजिशन, वो बहुत लार्ज मात्रा में तो क्वांटिटी है, तो इतना लार्ज मात्रा समझ रहे हो वो कितना ज़्यादा सॉलिड वेस्ट बना रहा है, समझ में आ रहा है ना। तो ये उसका कैरेक्टरिस्टिक्स हो गया। आप सॉलिड वेस्ट का कैरेक्टरिस्टिक्स अगर आपका एग्जाम में आता है लिखने तो आप ये सब लिखिएगा। चलिए ज़्यादा समय नहीं लेते, अगला देखते हैं सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट रूल 2016। तो सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट रूल 2016 में सरकार ने ये सब मतलब मेजर यानी कदमें उठाई थी। तो उन्होंने कहा था सबको कहा है, देखिए सरकार कोई नियम लाती है तो सबके लिए लाती है, ऐसा नहीं कि वो प्राइवेट सेक्टर के लिए लाई है, कोई इंडस्ट्री के लिए लाई या फिर कोई आ, दूसरे लोगों के लिए, वो पब्लिक के लिए भी लाती है, सबके लिए। तो सिग्रीगेशन एट सोर्स, तो हमारे पास मुद्दा क्या है, हमको सॉलिड वेस्ट को मैनेजमेंट करना है, यानी जो कचरा इधर उधर फिकाया हुआ है उसका मैनेजमेंट करना है, उसका निपटारा करना है। तो इसके लिए सरकार ने कदम उठाया कि आ, सबसे पहले तो कचरा को पहचानिए, उसको पृथक्करण कीजिए, ठीक है, सिग्रीगेशन एट सोर्सेज, सोर्सेज का पृथक्करण कीजिए कि ये है आपका ये सोर्स, जैसे अभी हम लोग देखे थे, अभी हम लोग देखे थे कि ये है हाउस, आ, ये है हाउस होल्ड सोर्स, ये है इंडस्ट्रियल सोर्स, ये है कमर्शियल सोर्स, ये है कंस्ट्रक्शन सोर्स, ठीक है, ये सब मटेरियल है, ये सब वेस्ट है। तो सबसे पहले हमको पहचानना है कि ये इस कैटेगरी का है कचरा, ये इस कैटेगरी का कचरा, ये इस कैटेगरी का कचरा। पहले सबको कैटेगरी कैटेगरी में बांट दिए, पृथक्करण कर दिए, सेग्रीगेशन कर दिए। दूसरा कंपोस्टिंग, अब पता लगाइए कि क्या जो बांटे हैं यानी क्या ये कचरा मतलब डाइजेस्ट हो सकता है मिट्टी में, क्या ये मिट्टी में मिल सकता है, मतलब ये मिट्टी में कंपोजिट हो सकता है, खाद बन सकता है, खाद बन सकता है तो ऐसे कैटेगरी को खाद में ले जाइए।
और अगर कोई प्लास्टिक मटेरियल है जो खाद तो नहीं बन सकता, लेकिन क्या ये रिसाइकल हो सकता है, तो उसको रिसाइकल करने भेज दीजिए, ठीक है, फैक्ट्री में रिसाइकल करने भेज दीजिए। अब जैसे कंस्ट्रक्शन वाला का, तो वो तो ना आपका रिसाइकल होगा ना आपका आ, ये होगा, कंपोजिट होगा, तो उसको आप क्या कीजिए, लैंड फिलिंग में कहीं गड्ढा वगैरह है या फिर कोई घर बना रहा है तो उसको भी, तो अब जैसे किसी का गाँव में घर है और गांव में देखते होंगे कि मुखिया लोग पैसा कमाने के लिए बार बार रोड ही पास करते रहता है, क्योंकि रोड का कोई उन लोग बोर्ड नहीं दीवार में साटता है कि कितना पैसा इसमें खर्च लगा, बजट आया, तो लोग क्या करता है, बार बार रोड बनाता है, हर साल रोड बनता है, है ना। तो किसी का घर मान लेते हैं आज से दस साल उसका बाबा ने बना के गया तो रोड अभी इतना ऊंचा है, अब पांच बार रोड ऊपर से, माने घर इतना ऊंचा है, पांच बार उसके ऊपर से रोड बन गया, तो फिर उसका घर हो गया अंडरग्राउंड, <laughs> ठीक है। तो उस, अब जब उसका मान लो उसका बेटे का जॉब लग गया तो वो क्या करेगा, घर को तोड़ के बनाएगा, तो क्या करेगा, अब वो सोच रहा है कि अब रोड को बराबर में घर बनाएंगे, तो वो क्या करेगा, घर को तोड़ने के बाद जो वेस्ट मटेरियल वो लैंड फिलिंग में काम में लगाएगा। तो ये अच्छा बात है, ये उसका इधर उधर फेंकने से तो बढ़िया है कि वो लैंड फिलिंग में इसका यूज कर रहा है।
ये बड़ी अच्छी बात कही आप।
तो इस तरीके से सरकार ने कहा है कि आप इस तरीके से जो भी सॉलिड वेस्ट है उसको मैनेजमेंट कर सकते हैं। सबसे पहले उसको पहचानिए, अगर आ, मिट्टी में अपचयित हो सकते हैं, डाइजेस्ट हो सकता है, तो उसको कंपोस्ट करने, कंपोस्टिंग करने के लिए भेज दीजिए। अगर नहीं कंपोस्ट हो पा रहा है तो उसको रिसाइकल करने भेज दीजिए। रिसाइकल भी नहीं हो पा रहा है तो उसको लैंड फिलिंग में यूज कीजिए। मतलब उसका निपटारा करना है कैसे भी करके, और ये काम सबके लिए है, ठीक है, इंडस्ट्री के लिए भी है, पब्लिक के लिए भी है, सबके लिए। तो ये आपको समझ में आ गया, केवल आपको डेट याद रखना, ये 2016 का हो सकता है एग्जाम में डेट ना दिया जाए, ठीक है। तो ये तो चार को पॉइंट है, इससे आप जोड़ के और भी सारा एक डिटेल एक पेज लिख सकते हैं। डी टू उसी तरीके से क्वेश्चन है आपका दूसरा नंबर कि इसमें सॉलिड वेस्ट के जगह में आ गया ई वेस्ट। ई वेस्ट का मतलब होता है इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट। इलेक्ट्रॉनिक मतलब इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस को इधर उधर फेंक देने से जो वेस्ट होता है उसको बोलते हैं ई वेस्ट। अब उसका मैनेजमेंट करना है, ठीक है। तो सेम टू सेम पहले तो पहचानिए कि उसका सोर्स क्या है, यानी वो जो वेस्ट हो रहा है वो कहाँ से हो रहा है। तो अधिकतर जो ई वेस्ट होता है वो इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस, जैसे आप लोग देखे होंगे अधिकतर जो इलेक्ट्रॉनिक मतलब दुकान है, ठीक है, जहाँ पर रिपेयरिंग वगैरह होता है, आप लोग कभी घूमने के लिए जाइएगा, ठीक है, मोड़ तरफ, और देखिएगा जो रिपेयरिंग दुकान है उसका जो उन लोग साफ करने, झाड़ू पोछा मारने के बाद देखते होंगे जो कचरा है वो इधर उधर फेंका हुआ रहता है रोड के किनारे, ठीक है, छोटा छोटा कहीं नट बोल्ट गिरा है तो कहीं कैपेसिटर फेंका हुआ है, तो कहीं डायोड फेंका हुआ है, खराब डायोड वगैरह सब, खराब इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट सब। तो ये सब क्या है, यही सब तो इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट है। इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस, तो इसका सोर्स क्या हो जाएगा, इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस का इधर उधर फेंका रहने से ये सोर्स हो गया। दूसरा कंप्यूटर का जो टूटे फूटे जो हिस्से है वो भी इधर उधर कचरे में फेंका जा फेंका हुआ रहता है। फिर मोबाइल फ़ोन्स, तो ये तो कॉमन बात हो गया है, पसंद नहीं आया मोबाइल फेंक दिया इधर उधर, जिसके पास पैसा है, है ना। अच्छा कौन कौन ऐसा कर पाते हैं वो लोग थोड़ा कमेंट कीजिएगा, हम लोग से तो नहीं होगा, साढ़े पंद्रह हज़ार का फ़ोन है कैसे फेंक देंगे, है
आहा!
ना। तो मोबाइल फ़ोन्स का भी टूटे फूटे जो पार्ट्स वो इधर उधर फेंक देते हैं लोग, जिससे ई वेस्ट होता है। टेलीविज़न तो ये कॉमन बात है, नहीं पसंद आया टे, टेलीफोन टेलीविज़न ने फेंक दिया, है ना, कचरा कचरा के डिंग में, है ना। तो कौन कौन ऐसा काम करते हैं वो लोग भी थोड़ा कमेंट कीजिए, थोड़ा देखते हैं, है ना। तो ये सब हो गया सोर्सेज, ठीक है, ई वेस्ट का सोर्स। उसके बाद कैरेक्टरिस्टिक्स समझिए कि इसका भी, कचरा का भी कैरेक्टरिस्टिक्स है, यानी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस, इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट का भी कैरेक्टरिस्टिक्स है। क्या कैरेक्टरिस्टिक्स है? अधिकतर आप लोग देखे होंगे टीवी का जो पार्ट पुर्जा है वो सब जो उसका मटेरियल होता है वो टॉक्सिक मटेरियल होता है, वो बहुत मतलब विषैले पदार्थ से मिलकर बने होते हैं, है ना। लेड है, मरकरी, ये सबसे मिलकर बना होता है। या फिर और भी ज़्यादा और भी सारा जो जैसे आप लोग रैम रोम वगैरह सब देखे होंगे मोबाइल का, तो वो सब में देखिएगा, है ना, यूपीएस वगैरह सब में देखे होंगे, तो वो सब में देखिएगा कि उसका जो मटेरियल है वो बहुत जहरीले पदार्थों से मिलकर बने होते हैं। तो टॉक्सिक मटेरियल, ये इसका कैरेक्टरिस्टिक्स है इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट का, टॉक्सिक मटेरियल से मिलकर बना होता है। दूसरा, ये नॉन बायोडिग्रेडेबल है, यानी ये मिट्टी में डाइजेस्ट नहीं होगा, ठीक है। उसके बाद ये रिसाइकल चैलेंजेस, यानी ये इसको रिसाइकल करना भी एक बहुत बड़ा चैलेंज है, ठीक है। आप फैक्ट्री में इसको रिसाइकल करने भी नहीं दे जा नहीं भेज सकते, तो इसका कुछ अलग तरीके से निपटान करना होगा। तो ये इसका कैरेक्टरिस्टिक्स हो गया दोस्तों, ठीक है। उसके बाद ई वेस्ट मैनेजमेंट रूल 2016, देखिए देखिए सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट रूल ये भी 2016 में कहा गया, मैंने लाया गया था। ई वेस्ट मैनेजमेंट रूल ये भी 2016 में लाया गया था, और प्लास्टिक वेस्ट मैनेजमेंट सिस्टम भी ये भी आपका 2016 में लाया गया। तो ये सब याद रखिएगा, ठीक है। ई वेस्ट मैनेजमेंट रूल 2016, इसमें क्या कहा गया था? इसमें कहा गया था extended producer responsibility, E P R, E P R मतलब जो एक्सटेंडेड प्रोड्यूसर रेस्पॉन्सिबिलिटी, यानी फैक्ट्रियों का या फिर इंडस्ट्री का ये रेस्पॉन्सिबल होगा, ये जिम्मेदारी होगा, रेस्पॉन्सिबिलिटी होगा। क्या होगा कि वो अपना अपना प्रोडक्ट पर लेबल लगाए, है ना, लेबल लगाए, जिससे पता चलेगा कि अगर कचरा आपका इधर उधर फेंका हुआ है और अगर सरकार को पता चल गया, है ना, तो उसमें लेबल रहना चाहिए कि ये ये कचरा किस फैक्ट्री से, किस इंडस्ट्री का है, ठीक है, किस कंपनी का है। तो अगर आप लोग देखे होंगे जो आप कैन वगैरह सब में, है ना, जो आ, कैन नहीं आता जूस वगैरह का, तो वो सब में देखे होंगे लेबल लगा रहा था, किसी में बारकोड लगा रहता है, तो बारकोड वो भी स्कैन करने पर उसका पूरा डिटेल आ जाता है, ठीक है। तो लेबल, तो ये सब उसको करना पड़ता है ताकि हम निपटान कर सके। सरकार सख्त कदम उठाइए ये सब के लिए, ठीक है। फिर रिसाइकलिंग टारगेट, इंडस्ट्री का ही काम है कि आप ऐसा प्रोडक्ट बना रहे, अपना प्रोडक्ट सेल कर रहे, तो उसको एकदम प्रोडक्ट को मैन्युफैक्चर करने से उसका डिस्पोजल तक सारा जिम्मेदारी आपका है, है ना। उसको कैसे निपटाना करना, कैसे रिसाइकल करना, सारा आपका। देखते होंगे आप लोग कि गांव वगैरह में या फिर शहरों में कचरा उठाने वाला आता है, कैसे वो क्या उन लोग अपने लिए आता है? नहीं, फैक्ट्री इंडस्ट्री वाला उन लोग को भेजता है कि जा तुम लोग अगर प्लास्टिक बोतल है कहीं पर या फिर कहीं कुछ टुकड़ा गिरा हुआ है प्लास्टिक का चीज़, तो तुम लोग जो चुन कर लाओ, बोरा में भर के देखते होंगे पीठ में लाद करके लाते हैं, तो वो सब फिर ले आकर के वो लोग किसको देता है, फिर जा कर के इंडस्ट्री को ही देता है, और वहाँ पर फिर उसको रिसाइकल किया जाता है, ठीक है। तो ये सब उस काम है। फिर सेफ डिस्पोजल, ठीक है, अच्छी तरीके से उसको डिस्पोजल करने के लिए कंज्यूमर अवेयरनेस, और साथ ही साथ उसमें पूरा बारकोड लगा रहता है उस प्रोडक्ट में, ताकि, और उसमें देखते होंगे आप लोग कि कंज्यूमर को मैंने बताने, अपने जो ग्राहक है उसको समझा, मान लेते मार्केट में कोई नया प्रोडक्ट लॉन्च हुआ है, ठीक है, तो नया प्रोडक्ट को चलाने के लिए भी तो किसी को कुछ आता नहीं होगा, ठीक है, कि कैसे इसका यूज़ करना है, हैं? तो देखो उसके साथ मैनुअल आता है, ठीक है, एक मैनुअल, ठीक है, उसमें मैनुअल में क्या लिखा रहता है कि कैसे इसको यूज़ करना है, कैसे इसको, फिर मान लेते हैं पानी का बोतल है तो उसमें देखे होंगे कि उसमें लेबल लगा रहता है स्वच्छ भारत अभियान, ठीक है, स्वच्छ भारत मिशन, और उसमें फिर लिखा रहता है कि आप इसको इधर उधर फेंक ना सकते, क्रॉस मार्क लगा रहता है, उसमें लिखा रहता है कि आप उसको डस्टबिन में फेंके तो इस तरह टिक लगा रहता है, देखे होंगे, हाँ। तो ये सब सारा इंडस्ट्री का ही काम है। तो ये सब कब से किया जा रहा है, 2016 से, जब ये एक्ट लाया गया था तब से, ये रूल लाया गया था तब से। कंज्यूमर यानी ग्राहकों को भी आपको जागरूक करना है, कैसे इसका कचरा का निपटाना करना है, इधर उधर ना फेंक कर डस्टबिन में डालना है, ठीक है। चलिए, लेकिन हम लोग के यहाँ कहाँ डस्टबिन मिलेगा, इधर उधर फेंकना पड़ता है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, आंसर नंबर थ्री, तो प्लास्टिक वेस्ट मैनेजमेंट में इसका सोर्स लिखना है। देखिए प्लास्टिक वेस्ट मैनेजमेंट खाली लिख के, हेडिंग भी लिख के अगर क्वेश्चन में छोड़ देगा ना तो आपको उसका सोर्स, इसका मतलब आपको सोर्स लिखने बोल रहा है और कैरेक्टरिस्टिक्स लिखने बोल रहा है, ठीक है, ये आपका सिलेबस में दिया गया है। तो सोर्स लिखना है और कैरेक्टरिस्टिक्स लिखना है। तो प्लास्टिक वेस्ट मैनेजमेंट, तो प्लास्टिक वेस्ट मैनेजमेंट का सोर्स क्या है, कहाँ से ये वेस्ट होता है, तो ये पैकेजिंग मटेरियल से, जो पैकेट में जैसे कुरकुरे हो गया, बिस्किट हो गया, ये सब हो गया, ठीक है, और भी चीज़ हो गया, है ना। उसके बाद सेकंड सिंगल यूज प्लास्टिक, जैसे आप लोग दुकान जाते होंगे तो मान लेते हैं आपको एक किलो दो किलो आटा खरीदना है, तो आटा खरीदने के लिए या चावल खरीदने के लिए एक दो किलो, तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ता है, वो दुकान जो है वो आपको प्लास्टिक में देता है, तो वो जो प्लास्टिक दे रहा है पॉलीथीन उसको बोलते हैं, तो वो सिंगल यूज प्लास्टिक है, ठीक है, वो केवल एक ही बार, उसके बाद क्या आप उसको फिर से दुकान को घुमाने जाते हैं, नहीं ना, क्या आपके घर में रहता है, फिर आप उसको फिर इधर उधर फेंक देते हैं, तो उसका ना रिसाइकल हो पाता है ना वो बायोडिग्रेडेबल है, वो कुछ नहीं है, वो सिंगल यूज प्लास्टिक है, ठीक है, वही सबसे ज़्यादा हानिकारक है। तीसरा इंडस्ट्रियल वेस्ट, इंडस्ट्रियल वेस्ट, तो इंडस्ट्रीज़ के द्वारा भी बहुत सारा कचरा फैला जाता है, ठीक है, कोई भी चीज़ में इंडस्ट्री का ना, नाम होबे करेगा, चाहे अच्छा काम हो चाहे बुरा काम हो। चौथा हाउस होल्ड वेस्ट, घरों से भी जो कचरा निकलता है, प्लास्टिक वाला कचरा, ठीक है, वो सब। तो ये हो गया आपका सोर्सेज, प्लास्टिक वेस्ट का सोर्स। अब समझते हैं कि इसका कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है, प्लास्टिक वेस्ट का गुण देखते हैं। तो ये मिट्टी में अपचयित नहीं होने वाला है, नॉन बायोडिग्रेडेबल है, परसिस्टेंट पोल्यूटेंट, ये जो जैसे पॉलीथीन आप लोग देखे होंगे, पॉलीथीन को अगर इधर उधर फेंक देते हैं और उसके ऊपर में भी मिट्टी लग जाता है, यानी वो ज़मीन के नीचे धंस जाता है, फिर भी कई सालों तक अगर आप उस कई सालों के बाद उस जगह पर अगर खुदाई करने जाते हैं तो वहाँ पर आपको क्या मिलता है, प्लास्टिक एकदम रहले दिखा माने दिखता है, यानी प्लास्टिक वो डाइजेस्ट नहीं हुआ है, और अगर वही प्लास्टिक को पहले ही अगर आ, कोई जानवर अगर खा, अगर खा जाते हैं तो गाय बैल का डेथ हो जाता है, ठीक है। तो ये लंबे समय तक परसिस्ट करते हैं, ठीक है, ये लंबे समय तक रहते हैं। तो ये इसका गुण है, ये इसका कैरेक्टरिस्टिक्स है प्लास्टिक का कि लंबे समय तक परसिस्टेंट पोल्यूटेंट, ये लंबे समय तक रख कर रह कर लंबे समय तक रह कर गंदगी करते हैं, ठीक है, पोल्यूट करते हैं, पोल्यूशन करते हैं। मरीन पोल्यूशन देखते होंगे जिसका जैसे हम लोग कभी बीच वगैरह घूमने जाते हैं तो वहाँ पर जूस का कैन पिए और बस बीच में इधर उधर फेंक दिए, बीच में रहता है डस्टबिन, वहाँ फेंकना चाहिए, लेकिन डस्टबिन मान ले तो दूर में है ना, तो क्या करते हैं लोग इधर उधर फेंक देते हैं, फिर पानी में चल जाता है वो कैन का बोतल, है ना, पानी में चल जाता है, और इस तरीके से पानी को भी वो प्रदूषित करता है। तो ये मरीन पोल्यूशन हो गया, ठीक है। तो ये इसका कैरेक्टरिस्टिक्स हो गया। अब देखते हैं हम लोग ये अब प्लास्टिक मैनेजमेंट रूल या फिर रिसाइकल प्लास्टिक रूल 2016, सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट रूल भी 2016, ई वेस्ट मैनेजमेंट रूल भी 2016, प्लास्टिक वेस्ट मैनेजमेंट रूल भी 2016। इसमें क्या कदमें उठा गए उठाई गई है, इसमें कहा गया है कि रिसाइकल टारगेट, आप ऐसे प्लास्टिक ना बनाए जो रिसाइकल नहीं हो सकते, आपको वैसा ही आप लोग देखे होंगे ban on single use plastic, आपने देखा था आज से एक दो साल पहले जो पॉलीथीन था वो बैन कर दिया था सरकार ने, पॉलीथीन मिल नहीं रहा था, शायद कोरोना काल के शायद हाँ कोरोना काल के ही समय में पॉलीथीन मिल नहीं रहा था। सब लोग क्या झोला लेके दुकान वगैरह जाते थे, सब्जी खरीदने जाते थे तो झोला लेकर जाते थे, है ना, थैला लेकर जाते थे, प्लास्टिक बैन कर दिया था तो वो अच्छा था, प्लास्टिक बैन करना ही अच्छा था। लेकिन क्या करेंगे, प्लास्टिक बैन करने से भी दिक्कत हो गया था कि अब जैसे आ, आपको फिर वही आटा का एग्जाम्पल ले आते हैं, मान लेते आपको आटा खरीदने जाना है, आपको पाँच किलो वाला तो आटा पैकेट आता है, उसके बाद आप लोग देखिए अभी एक किलो वाला या फिर दो किलो वाला भी आपको प्लास्टिक में मिलता है, वही वाला कमल भोग आटा जो पैकेट में मिलता है, लेकिन पहले नहीं आता था। तो वो उस तरीके से क्या होता है, पहले तो पॉलीथीन में ही मिलता था ना, तो पॉलीथीन बैन करने से ये सारा दिक्कत हो गया था, है ना। तो पॉलीथीन लेकिन फिर भी अभी भी बैन है, सरकार ने देखिए घोषणा यहाँ पर हो जाता है, नियम आया, लेकिन उसका पालन कोई नहीं करता है,
ऐसे तो नहीं होता है।
ना। तो ये रूल देखिए 2016 में ही लिखा गया था संविधान में, रिसाइकल प्लास्टिक रूल्स 2016। रिसाइकल आपको फैक्ट्री को ये बात बोला गया है कि आप लोग ऐसा ही प्लास्टिक मैन्युफैक्चर कीजिए जिसको रिसाइकल किया जा सके या फिर वो आ, मिट्टी में डाइजेस्ट हो सके। दूसरा क्वालिटी स्टैंडर्ड्स, आप प्लास्टिक बना रहे ठीक है, लेकिन उसके लिए क्वालिटी स्टैंडर्ड फिक्स सेट कर दीजिए, ठीक है। फिर लेबलिंग रिक्वायरमेंट, जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया था कि उसमें लेबल रहता है जिससे पता चलेगा कि ये कचरा किस फैक्ट्री ने बनाया था, ये मतलब ये प्रोडक्ट किस फैक्ट्री ने बनाया था जो अब कचरा बन गया, ठीक है। सिंगल यूज प्लास्टिक पर बैन कर दिया सरकार ने। तो ये सब सरकार ने कुछ नियम लाया था जिसमें जो रिसाइकल प्लास्टिक रूल 2016 में लिखा गया। चलिए ये हो गया चौथा ए, तीसरा क्वेश्चन। अब चौथा क्वेश्चन देखते हैं। चौथा क्वेश्चन लग रहा है हिस्ट्री क्लास हम लोग कर रहे हैं ना। <laughs>
बात तो सही है। <laughs>
चलिए देखते हैं question number four, importance of environment act protection act 1986, जो पर्यावरण प्रोटेक्शन, पर्यावरण बचाओ एक्ट 1986, ये डेट याद रखिएगा, ठीक है ना, ईयर 1986 में लाया गया था। तो पर्यावरण को बचाने का ये जो एक्ट है वो 1986 में लाया गया था। उसमें क्या कहा है सरकार ने, उसका इंपॉर्टेंस क्या है? तो उसका इंपॉर्टेंस क्या है कि हमको पहला कि हमको एनवायरनमेंट को बचाना है, उसका प्रिजर्वेशन करना है, रिजर्व करना है, है ना, एनवायरनमेंट को बचाना है। तो इसके लिए बचाने के लिए क्या आपको बोल दिया एनवायरनमेंट को बचाना है तो बच जाएगा नहीं ना, तो उसके लिए कुछ करना पड़ता है, जैसे एयर पोल्यूशन को कंट्रोल करना होगा, वाटर पोल्यूशन को कंट्रोल करना होगा, सॉइल पोल्यूशन को भी कंट्रोल करना, सब कुछ जब कंट्रोल करेंगे तब देखेंगे कि अपने आप आपका एनवायरनमेंट कंजर्व हो जाएगा, वो एकदम सुरक्षित हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद क्या हो गया, पोल्यूशन को कंट्रोल, वही बोले अभी। तो अगर ऐसा करेंगे तो साथ ही साथ सस्टेनेबल डेवलपमेंट को भी ध्यान में रखना है, ठीक है, तभी ना होगा। अब हम लोग ईंधन का यूज़ कर रहे हैं, कोयला पेट्रोलियम, और हमको ऐसे यूज करते चल रहे करते चल रहे और पता चलेगा कि ख़त्म हो गया, और ख़त्म होने ही वाला है, और ज़्यादा नहीं कुछ सालों तक ही रहेगा। बताया गया कि और पचास सालों तक आ, चलेगा, या फिर आ, या तो अभी तो दस साल बीत गया होगा, चालीस साल मान लेते हैं, है ना। तो ये सब, और साथ ही साथ अगर हम पूरा ख़त्म कर दें तो फिर हमारी आने वाली पीढ़ी कैसे देख पाएगी कि कोयला कैसा होता है, है ना। जैसे अभी हम लोग नहीं देख पा रहे, बहुत ऐसा चीज़ नहीं देख पा रहे, जैसे हीरा एक समय बहुत होता था, राजा राजाओं के समय में होता था ना, बहुत होता था, तो लोग हीरो हीरा का माला पहनते थे, लेकिन क्या अभी हम लोग माला पहन पा रहे, या फिर अभी तो हीरा देख नहीं पा रहे। तो इसका मतलब हम लोग का कितना माने किस्मत खराब है कि हम लोग हीरा देख नहीं पा रहे। एक समय होता था कि देख सकते थे, तो आने वाला और समय में हम लोग कोयला नहीं देख पाएंगे, हम लोग नहीं, माने हम लोग का जो आने वाला पीढ़ी है उन लोग कोयला नहीं देख पाएगा। तो इसलिए सस्टेनेबल डेवलपमेंट के लिए भी तो अगर ये सब मुद्दा पब्लिक अवेयरनेस और पब्लिक को साथ ही साथ अवेयर भी कर, देखिए सबसे बड़ा चीज़ पब्लिक है, पब्लिक अगर चाहेगा तो सब होगा, ठीक है, लेकिन ऐसा तो होता नहीं ना, है ना। तो इम्प्ले तो ये सब था, ये सब बताया गया, ठीक है, उस एक्ट में ये सब लिखा गया है कि एनवायरनमेंट को बचाना है तो पॉल्यूशन को कंट्रोल करना होगा, सस्टेनेबल डेवलपमेंट को मद्देनजर रखना होगा, और पब्लिक अवेयरनेस, जनता को भी जागरूक करना होगा, ठीक है। लेकिन ऐसा होता नहीं है। चलिए आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव, ये हमारा आज का लास्ट क्वेश्चन है और ये पूरा EVS का लास्ट क्वेश्चन है,
अबे जल्दी बोल, कल सुबह पनवेल निकलना है।
ठीक है। Occupational health and safety measure, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं, फिर भी इसके बारे में मैं आपको बता दूं, ये आपका एफ ट्रिपल ई से ही लिया गया, समझ लीजिए कि ऑक्यूपेशनल हेल्थ एंड, अगर कोई वर्क प्लेस में काम कर रहा है, ठीक है, कोई वर्क प्लेस में काम कर रहा है तो उसको अपने हेल्थ और अपने सेफ्टी के बारे में कुछ पता भी तो होना चाहिए, अपने आप का बचाव का तरीका। तो वर्क प्लेस सेफ्टी, जैसे आपने P P E, P P E personal protective equipment के बारे में पढ़ा है एफ ट्रिपल ई में, पढ़ा है ना, हैंड ग्लव्स से, फिर फॉल, अगर कोई मान लीजिए बिल्डिंग वगैरह में काम कर रहा है, ठीक है, कंस्ट्रक्शन वगैरह में, तो उसको माने अगर छलक के गिर गया तो उसको गिरने से यानी फॉल से भी बचाने के लिए फॉल प्रोटेक्शन चाहिए, उसको सेफ्टी बेल्ट चाहिए, है ना, तो पेट में बांधने के लिए, तो ये सब उसका सेफ्टी है, ठीक है। उसको अगर कोई इलेक्ट्रिशियन है तो जो उसका आउटफिट होता है वो सब चाहिए, गोगल्स चाहिए, फिर बूट चाहिए, शूज़ चाहिए, फिर हैंड ग्लव्स चाहिए, फिर उसका पूरा कपड़ा चाहिए, है ना, आ, ठीक है, लेदर का। तो ये सब हो गया वर्क प्लेस सेफ्टी, ठीक है, उसको अपना सेफ्टी पता होना चाहिए। हेल्थ हैजार्ड्स, ठीक है, जो स्वास्थ्य के बारे में जो खतरा है वो सब उसको पता होना चाहिए। रिस्क असेसमेंट, रिस्क असेसमेंट जो रिस्क है उस जगह पर काम करने का उसके बारे में उसको पहले से मूल्यांकन कर लेना है, ठीक है, कि यहाँ पर काम करें तो क्या क्या खतरा है, ठीक है। उसके बाद safety and safety and health, training and education. अब अनपढ़ आदमी को काम में नहीं लगा देना है, जिसको कुछ थोड़ा बहुत जानकारी होगा, ट्रेनिंग वो किया होगा या फिर एजुकेशन वो थोड़ा क्वालिफाई भी होगा, तो ऐसे लोगों को काम देना चाहिए, ठीक है। तो ये हो गया occupational health and safety measures, ठीक है। तो देखिए दोस्तों, मैंने आपको पूरा EVS का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दे ही दिया है, ठीक है, सिलेबस के अकॉर्डिंग, और इसका पीडीएफ भी मैं आपको टेलीग्राम ग्रुप में भेज दूंगा। और प्रीवियस वीडियो अगर आप नहीं देखे हैं, ज़्यादा नहीं, दो गो वीडियो इससे पहले मैंने आपको बनाया बना करके दिया था, यूनिट वन, यूनिट टू एक वीडियो में था, यूनिट थ्री, यूनिट फोर दूसरा वीडियो में था, और unit 5, unit 6 इस वीडियो में। तो तीन गो वीडियो में पूरा EVS एनवायरमेंटल सस्टेनेबिलिटी खत्म हो गया। तो आप लोग जा करके देख लीजिए, एग्जाम की तैयारी कर लीजिए, एक दिन में ये सब हो जाएगा, टेंशन नहीं लेना है, ठीक है। और कल से एग्जाम है तो इसके लिए एग्जाम के लिए बेस्ट ऑफ लक। और वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और आने अपने दोस्तों में भी वीडियो के लिंक को शेयर कर दीजिए, ताकि उन लोग भी अगर मन करेगा तो उन लोग भी देख लेगा, ठीक है। तो फिर मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक पढ़ते रहे। जय हिंद, वंदे मातरम।